Employment channel में आपका स्वागत करते हैं। आज हम आपको तेईस सौ चौंसठ government job की जानकारियां देंगे। पहले शुरू करते हैं गुजरात हाई कोर्ट की रिक्रूटमेंट से, जहां पे क्लास फोर पियन पद के लिए ग्यारह सौ उनचास vacancies की विज्ञप्ति निकला है, जिसका पे स्केल है चौदह हज़ार आठ सौ से सैंतालीस हज़ार एक सौ पे स्केल के मुताबिक। क्लास टेन पास होने से आप इस job के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से तैंतीस वर्ष के अंदर आयु होना चाहिए। इस job में अप्लाई करने का लास्ट डेट है thirtieth November दो हज़ार अठारह। ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना पड़ेगा और रिटन टेस्ट का हो रिटन टेस्ट होगा सेवनटीन्थ फरवरी दो हज़ार उन्नीस को। S C, S T, E B C, P H, ex serviceman को एक सौ पचास रुपीज़ एग्जामिनेशन फीस भरना पड़ेगा। ऑल अदर कैंडिडेट्स जो हैं उनको तीन सौ रुपीज़ एग्जामिनेशन फीस भरना पड़ेगा। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो है written examination. Now number two number two पर है National Thermal Power Corporation Limited की विज्ञप्ति। Diploma engineer trainee, I T I trainee, lab assistant trainee एवं असिस्टेंट ट्रेनी पद में एक सौ सात vacancies है, जिसका पे स्केल डिफरेंट पोस्ट में डिफरेंट है, जो कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ से चौंतीस हज़ार पाँच सौ तक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए class ten pass, I T I pass, diploma या फिर बी एस सी पास। अठारह से सत्तर साल के अंदर आयु होने से आप इस job में अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का लास्ट डेट है twenty fourth November दो हज़ार अठारह। जनरल एवं ओ बी सी कैंडिडेट्स के लिए तीन सौ रुपीज़ एग्जामिनेशन फीस भरना पड़ेगा। S C S T candidates को कोई भी एग्जामिनेशन फीस देना नहीं पड़ेगा। ऑनलाइन एप्टीट्यूड टेस्ट एवं ऑनलाइन टेक्निकल टेस्ट के द्वारा सिलेक्शन होगा। नंबर थ्री पर है Bihar State Cooperative Bank Limited की विज्ञप्ति की इंफॉर्मेशन। असिस्टेंट मल्टीपर्पज स्टाफ पद में विज्ञप्ति निकला है, जहां पे कुल मिलाकर तीन सौ छब्बीस vacancies है। ग्यारह हज़ार सात सौ पैंसठ से इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस पे स्केल है। ग्रेजुएट डिग्री होने से आप इस job में अप्लाई कर सकते हैं और एज लिमिट इक्कीस से तैंतीस इयर्स के अंदर होना चाहिए। इस job में अप्लाई करने का लास्ट डेट है twenty second November two thousand eighteen. General एवं ओ बी सी कैंडिडेट्स के लिए six hundred rupees examination fees भरना पड़ेगा। S C S T candidates के लिए four hundred rupees examination fees भरना पड़ेगा। रिटन एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की इंटरव्यू होंगे। अभी चलते हैं नंबर फोर में। नंबर फोर पर है integrated child development service Darbhanga and Bihar Vidhan Sabha सचिवालय में गवर्नमेंट ऑफ बिहार से जो विज्ञप्ति निकला है वो है office office attendant, library attendant, driver and many other vacancies की विज्ञप्ति निकला है, जहाँ पे कुल मिलाकर एक सौ छियासठ vacancies है। पे स्केल डिफरेंट पद में डिफरेंट है, जो कि शुरू होते हैं अठारह हज़ार से और जिसका अपर लिमिट है sixty three thousand two hundred. Class ten pass होने से आप डिफरेंट पद में अप्लाई कर सकते हैं और एज लिमिट अठारह ईयर से सैंतीस इयर्स तक है। इस job में अप्लाई करने का लास्ट डेट है twenty second November two thousand eighteen. General O B C category के लिए hundred rupees examination fees भरना पड़ेगा, जहां पे S C S T candidates को एवं फीमेल्स कैंडिडेट्स को twenty five rupees examination fees भरना पड़ेगा। जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो इंटरव्यू के द्वारा होगा। अभी चलते हैं नंबर फाइव पर। नंबर फाइव पर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की रिक्रूटमेंट की विज्ञप्ति, जहाँ पे स्पेशलिस्ट ग्रेड ऑफिसर पद में सैंतालीस vacancies की विज्ञप्ति निकला है, जिसका पे स्केल thirty one thousand seven hundred five से fifty nine thousand one hundred seventy तक है। इस job में अप्लाई करने के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए B E, B Tech, chartered accountant या फिर एम बी ए। पच्चीस से पैंतीस इयर्स के अंदर आपकी एज होने से आप इस job के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Twenty second November two thousand eighteen इस job में अप्लाई करने का लास्ट डेट है। जनरल एवं ओ बी सी कैंडिडेट्स को six hundred rupees examination fees भरना पड़ेगा और एस सी एस टी एवं पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को one hundred rupees examination fees भरना पड़ेगा। इस job में अप्लाई करने के लिए आपको twenty second November two thousand eighteen के अंदर फॉर्म फिलअप करना है। जो कैंडिडेट सिलेक्टेड होगा उनको इंटरव्यू द्वारा चुनाव किया जाएगा।
अभी चलते हैं नंबर सिक्स में। नंबर सिक्स में नौसेना भारती यानी कि इंडियन नेवी की रिक्रूटमेंट की विज्ञप्ति के बारे में बोलेंगे, जहां पे class ten plus two BTech cadet entry scheme में vacancies है, जिसमें कितना वैकेंसी है वो स्पेसिफाइड नहीं किया गया है, लेकिन जो पे स्केल है पर महीना वो है eighty three thousand four hundred and forty eight. Twelve pass होने से आप अप्लाई कर सकते हैं और फिजिकली हाइट होना चाहिए मिनिमम एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। इस job में अप्लाई करने के लिए आपकी आपको दो हज़ार जनवरी सेकेंड जनवरी दो हज़ार से फर्स्ट जनवरी दो हज़ार दो के अंदर ही आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, अदरवाइज आप इस job के लिए अप्लाई नहीं कर पाओ पाएंगे। और जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का वो है twenty second November two thousand eighteen. कोई एप्लीकेशन फीस भरना नहीं पड़ेगा, एस एस बी की इंटरव्यू के द्वारा चुना होगा। नंबर सेवन पर है W B postal circle recruitment, जहां पे पोस्टमैन एवं मेल गार्ड पद के लिए vacancies है। कुल मिलाकर दो सौ छियासठ vacancies है। पे मैट्रिक्स लेवल थ्री के अनुसार पे सैलरी मिलेगा, जो कि twenty one thousand seven hundred से thirty six thousand one hundred के अंदर है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए वो है twelfth class pass. Age limit है अठारह से सत्ताईस इयर्स के अंदर। ऑनलाइन एप्लीकेशन को सबमिट करने का लास्ट डेट है ट्वेंटी फोर्थ नवंबर और पोस्ट ऑफिस के द्वारा फीस पेमेंट करना है, जिसका लास्ट डेट है thirtieth December. Application form registration जो कि हर एक कैंडिडेट्स को करना है, उसके लिए एक सौ बीस रुपीज़ लगेगा। और एग्जामिनेशन फीस सिर्फ जनरल मेल कैंडिडेट्स के लिए एवं ओ बी सी कैंडिडेट्स के लिए four hundred rupees. S C S T candidates, P W D candidates एवं फीमेल कैंडिडेट्स को कोई भी एग्जामिनेशन फीस भरना नहीं पड़ेगा। सिर्फ रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन के द्वारा जो फीस भरना है वन ट्वेंटी रुपीज़, ये हर एक कैंडिडेट को भरना है, सिर्फ यही भरना पड़ेगा। और जनरल मेल कैंडिडेट्स को एवं ओ बी सी मेल candidates को फोर हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा भरना पड़ेगा। अभी चलते हैं सिलेक्शन प्रोसेस में। सिलेक्शन प्रोसेस में एप्टीट्यूड टेस्ट होगा और उसी की रिजल्ट के मुताबिक सिलेक्शन होगा।
अभी चलते हैं नंबर एट पर, जहाँ पे Uttarakhand medical service selection board के द्वारा विज्ञप्ति दिया गया है, जहाँ पे फार्मासिस्ट पद में विज्ञप्ति निकला है, जहाँ पे कुल मिलाकर इक्कीस vacancies है। पे स्केल thirty five thousand four hundred से one lakh twelve thousand and four hundred है। डिप्लोमा पास होने से आप अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से बयालीस इयर्स के अंदर आपकी एज होना चाहिए। आप ट्वेंटिएथ नवंबर रात की ग्यारह बजकर उनसाठ मिनट तक अप्लाई कर सकते हैं। जनरल एवं ओ बी सी कैंडिडेट्स जो उत्तराखंड के ही रहने वाले हैं उनके लिए three hundred rupees examination fees देना पड़ेगा और S T S C candidates जो उत्तराखंड के रहने वाले हैं उनके लिए one fifty rupees examination fees देना पड़ेगा। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को कोई भी एग्जामिनेशन फीस देना नहीं पड़ेगा। पहले रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा। अभी चलते हैं नंबर नाइन पर। नंबर नाइन पर है तमिलनाडु पब्लिक service कमीशन की विज्ञप्ति, जहाँ पे हॉर्टिकल्चर ऑफिसर एवं असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफ हॉर्टिकल्चर पद में नियोग होगा, जहाँ पे कुल मिलाकर एक सौ पचहत्तर वैकेंसी है, जिसमें पे स्केल डिफरेंट पद में डिफरेंट है, जो कि शुरुआत होते हैं thirty seven thousand seven hundred से, जिसका अपर लिमिट है one lakh seventy seven thousand and five hundred, जो कि लेवल ट्वेंटी एवं लेवल ट्वेंटी टू की मुताबिक होगा। अभी एलिजिबिलिटी बोल देते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बी एस सी या फिर एम एस सी होने से आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट अठारह से तीस इयर्स के अंदर होना चाहिए। अगर आप इस job में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर के अंदर एप्लीकेशन को सबमिट करना है और ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना पड़ेगा। जो फीस आपको भरना है बैंक के द्वारा, उसको भरने की लास्ट डेट है twenty three twenty third November और एग्जामिनेशन का डेट्स है दो दिन होगा, ट्वेल्थ जनवरी एवं थर्टीन्थ जनवरी। अभी चलते हैं एग्जामिनेशन फीस की ओर। रजिस्ट्रेशन के वक्त हर एक कैंडिडेट्स को one fifty rupees examination fees भरना पड़ेगा। S C, S T, M B C, B C, B C M, widows, differently able person, ex serviceman को कोई भी फीस भरना नहीं पड़ेगा और बाकी जो कैंडिडेट्स है उनको two hundred rupees examination fees भरना पड़ेगा। रिटन एग्जामिनेशन एवं इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन होगा। Number ten, Odisha public service commission की असिस्टेंट प्रोफेसर पद की विज्ञप्ति, जहाँ पे कुल मिलाकर एक सौ सात vacancies है।
एम बी बी एस या फिर एम डी और एम एस डिग्री अगर है आपके पास तो आप इस job में अप्लाई कर सकते हैं। पे स्केल है fifteen thousand six hundred से थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड तक। और एज लिमिट में बोला गया है कि ओ पी एस सी का जो रूल है उसके हिसाब से होगा। इस job में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हर एक job का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिर्फ जो नंबर मैं बोल रही हूँ हर एक job job को डिस्क्रिप्शन देने से पहले उस नंबर के अनुसार आपको लिंक फॉलो करना है और उस job को सिलेक्ट कर लेना है। तो अभी जो बोल रहे थे उड़ीसा पब्लिक service कमीशन की विज्ञप्ति के बारे में, यहाँ पे twenty fourth November last date है ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने का और एप्लीकेशन फ़ीस भरने का लास्ट डेट है twenty eighth November two thousand eighteen. General एवं ओ बी सी कैटेगरी की कैंडिडेट्स को two hundred rupees examination fees भरना पड़ेगा और S C S T P W D candidates को कोई भी फीस भरना नहीं पड़ेगा। करियर असेसमेंट एवं इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन होगा। तो आज हम आपको बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब्स की जानकारियाँ दिए हैं। अगर आप इनमें से कोई भी गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिए। और आपको इस चैनल से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो अगर आपको काम में आता है तो हमको और भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बाय।